कि वेल्कम टू माइ और न्यू चैनल वी टीच मेरा नाम वैशनवी भुचारे हैं और मैं एक पॉली टेखनिक स्टूडेंट हूं और ये मेरा फर्स्ट एवर वीडियो है यूट्यूब पर और अनी सोशल प्लाटफॉर्म राइट नाओ पूरा देश लॉक्टाउन में हैं और इसका हमारे एडुकेशन सिस्टम पर बहुत बुरा असर पड़ा हैं इवन हमारे एक्जाम पी कैंसल हो चुके हैं जो हमारा ओन गोइं शेशन था उसके एक्जाम्स कांसल हो चुके हैं और हमें ये बिश्यार नहीं है कि हमारा निए सेशन के लिए college कब स्टार्ट होगे हमारी studies of new session कब स्टार्ट होगी राइट और specially जब से हम रॉपढ़ाउन में आए हैं हमने हमार सारे स्टेडी साइट में रखती हैं अगर हम अपना पॉली टेखनी का सिलाबस अगर हम अपना पॉली टेखनी का सिलाबस एगनौर करते हैं तो हमें बी ए के समय एन किसी competitive exam के preparation के समय काफी सारी दिक्कते जाएगी फिलाल लॉक्टाउन में होने के वजए से हमारे पास 24 free hours है कुछ घंटे अफकोर्स important कामों में जाते हैं but at least आदा घंटा हम पढ़ाई के लिए निकाल सकते हैं I have created this channel जिसमें मैं polytechnic 5th SEM के syllabus से related कुछ videos कुछ explanation videos upload करने वाली हूँ polytechnic several branch 5th SEM के syllabus से related कुछ explanation videos public health engineering ये subject start करेंगे और क्योंकि हमारा इस subject का पहला explanation video है इसके लिए हमें ये जान लेना जरूरी है कि हमें public health engineering इस subject में कौन कौन से chapters पढ़ने हैं right so the first chapter is sources quantity and quality of water the second is purification of water third and the shortest chapter is conveyance and distribution of water fourth domestic sewage and system of sewage fifth characteristics and treatment of sewage the next subject water and water के treatment पे quality quantity you know purification and all sub water के बारे में हमें public health engineering में पढ़ना है जैसा कि मैंने बताया कि third chapter conveyance and distribution of water is the shortest chapter हमारे subject का तो हम start with third chapter से ही करेंगे क्योंकि हम काफी दिनों बाद पढ़ाई start करने जा रहे हैं इसके लिए ठीक रहेगा कि हम एक short chapter से start करें क्योंकि बहुर हो जाएगा तो हम start करेंगे conveyance and distribution of water से और मैंने अपने पूरे video के लिए मेरे explanation videos के लिए जो book refer की है वो है technology publication मेरे पूरे explanation video इसी book पे इसी book के content से पे depend करेंगे I mean मेरा content इसी book से रहेगा मैंने content book से लिया है ताकि आप जब book पढ़ो राइट आप हमेशा videos तो नहीं देख सकते exam के समय video जब भी आपको जरूरत पढ़े video नहीं देख पाऊगे आपको पढ़ने के जरूरत पढ़ेगी तो जब आप पढ़ो तो आपको book के words समझ में आये जब मैं आपको book के words यूज़ करके अपने words में समझाउंगी book के words को अपने words में convert करके समझाऊंगी तो आप जब आगे जाके book पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा इसके लिए मैंने पूरा content इस book से लिया है and I'm not like advertising this book यह मेरा personal choice है मैंने technology publication लिया है आप कोई भी publication ले सकते हो as per your choice as per your comfort जिस book के words आपको समझ में करते है рок अनिमेंगे चैप्टर हम स्पिद्र इस चैप्टर फिर स्व स्थ टॉपिक है रिकन कॉंवेंट आप अव्यां समझ रहा हो समझ रहो, conveyance का मतलब है to transport, so हम इसमें water का transport परने वाले next, carrying water from the source to the intake structure constructed near the source what is conveyance of water, conveyance of water means carrying water from the source water को source से करी करना कहा तक intake structure तक carrying water from source to the intake structure constructed near the source source, अब हमारा source क्या होगा, जहांसे हम पानी लेगे राइट जैसे नदी या फिर कोई जील वहांसे हम पानी लेगे और उसको convey करेंगे, transport करेंगे, intake structure तक, intake structure हो सकता है शायद हमारा treatment plant या शायद distribution, distribution center अगर पानी pure होगा, already साफ होगा, usable होगा, पीने लायक होगा तो हम उसे direct distribution center लेके जाएंगे ताकि हम consumer पहुचा सके पर अगर पानी साफ ही नहीं होगा, तो हम उसे consumer तक कैसे पहुचा सकते हैं, हमें उस पानी को source से, पहले source से हमें intake यानि की treatment plant लेकर जाना पड़ेंगा and then treatment plant से पानी को शुद्ध करके, पानी को pure बनाके, हम फिर consumer तक पहुचाएंगे, तो इस water को, water के carry करने के process को, transport करने के process को conveyance बोलता है, conveying the water from intake to water treatment plant, now, first statement में हमने देखा कि हमने water को transport किया source से intake तक, for example, किसी जील से, किसी जील का पानी हमने पहुचा दिया, intake structure तक, अब वह intake से, अगर वो पानी इंप्यूर रहा, तो हमें उस पानी को पहले treat करना पड़ेगा, तो intake से हमने उस पानी को लेके गए water treatment plant में, right? And from there, वहाँ से, treated water is conveyed to consumer, treatment plant से पानी treat होने के बाद, वो पानी is conveyed to consumer, through distribution pipe, समझ जोगा आप? Conveillance of water का मतलब क्या समझ रहा हमको? Water को transport करना, from source, मतलब जैसे जील, जील से intake structure में, intake structure से treatment plant, पानी शुद करने के बाद, उसे फिर consumer तक, very easy concept, आप समझ रहे हो इसे? So, हम इसे एक flow chart के form में देखते हैं, सबसे पहले हमारा पानी कहा था, source में, of course, जैसे कोई नदी, जील, underground source भी हो सकता है, look, source के दो टाइप्स होता है, surface source, sub-surface source, हमें नाम से ही समझ में आ रहे हैं, surface source का मतलब क्या होगा, वो sources पानी के, जो हमें land के उपर मिलता है, right, जैसे वही नदी, जील, ponds, lakes, right, और sub-surface source का मतलब क्या होगा, जो हमें surface के नीचे, like, land के नीचे पाया जाता है, जैसे underground sources of water, source of water से हम कहा लेके गए थे, intake तक हम, हमने source से, intake, एक intake structure में उसे जमा किया, then intake structure से हम उसे treatment plant में लेके जाएंगे, ताकि हम उस पर treatment work कर सके, हम, उस पानी को शुद बना सके, usable बना सके, एक बार वो usable बन गया, तो हम उसे लेके जाएंगे, कहा, distribution system में, distribution system पढ़के ही ध्यान में आ रहा है, यहां से हम पानी distribute करने वाले हैं, किनहें consumers में, कितना easy concept है, water supply scheme, right, यह flow diagram है, water supply scheme का, source से लेकर, consumer तक कि यह process हमें करनी परती है, पानी को इस तरह से, मतलब, यह पानी का transportation chain है, from source to consumer, तो यहां हमारा intro part, इस chapter का intro part, finish होता है, हम इस chapter का main part, अगले video से start करेंगे, okay, यहां हम एंक अगर वियए हो, होतो हमारा और रवाई वे इस रहां है,